नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Kartik Purnima के अवसर पर Bihar के Ganga घाटों पर लगी भीड़। BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आज से भरे फॉर्म। Nitish Kumar ने Darbhanga AIIMS निर्माण के बारे में दी जानकारी। स्कूल से गायब रहने वाले शिक्षकों पर kk Pathak का बड़ा एक्शन। भारत के तीन बल्लेबाजों ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में कर दिखाया कमाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Kartik Purnima के अवसर पर Bihar के Ganga घाटों पर लगी भीड़। आज Kartik Purnima के अवसर पर राज्य के Ganga घाटों पर स्नान करने वाले श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिली। Ganga घाटों पर मेला जैसा माहौल रहा। लोग रविवार की शाम से ही Ganga घाटों पर स्नान करने के लिए पहुंच रहे हैं। वहीं Kartik Purnima को लेकर सुरक्षा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। घाटों पर एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम की तैनाती की गई है। मालूम हो कि मान्यताओं के अनुसार Kartik Purnima के दिन Ganga स्नान करने का बहुत महत्व है। माना जाता है कि इस दिन Ganga स्नान करने से पूरे वर्ष Ganga स्नान करने का फल मिलता है। हिंदू मान्यता में Kartik Purnima का दिन काफी पवित्र दिन माना जाता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान दान का विशेष महत्व है। मालूम हो कि Kartik Purnima को हम देव दीपावली भी कहते हैं। BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आज से भरे फॉर्म। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि 27 नवंबर 2023 यानी कि आज से BPSC उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन की शुरुआत हो गई है। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने वाले अभ्यर्थी आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, जिसके लिए आवेदन शुल्क के तौर पर सामान्य वर्ग के लिए सात सौ पचास रुपए, तो वहीं Bihar राज्य के एससी एसटी दिव्यांग अभ्यर्थियों व महिला अभ्यर्थियों के लिए दो सौ रुपए निर्धारित किए गए हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि BPSC की इस परीक्षा के जरिए राज्य में पीसीएस स्तर के 475 पदों पर योग्य अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। Vijay Hazare Trophy के लिए बेगूसराय के Murari का हुआ चयन। बेगूसराय जिला क्रिकेट संघ के मीडिया प्रभारी विवेक कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बीसीसीआई के द्वारा अहमदाबाद में आयोजित Vijay Hazare Trophy के लिए Bihar टीम में Murari का चयन किया गया है। बता दें कि Bihar का यह मुकाबला जम्मू कश्मीर के खिलाफ खेला जाएगा। वहीं Murari के चयन पर बेगूसराय जिला क्रिकेट संघ तदर्थ समिति के चेयरमैन मृत्युंजय कुमार वीरेश के द्वारा उन्हें बधाई दी गई और कहा गया कि यह बेगूसराय के लिए गौरव की बात है। उन्होंने बताया कि पूरे Bihar में आज बेगूसराय की टीम दूसरे नंबर पर है और वह दिन भी दूर नहीं जब बेगूसराय की टीम पहले स्थान पर पहुंच जाएगी। Murari अच्छा खेल का प्रदर्शन करे, यह मेरी शुभकामना है। Murari ने विगत कई वर्षों से परिश्रम किया है, जिसका परिणाम आज हम सभी के सामने है। स्कूल से गायब रहने वाले शिक्षकों पर kk Pathak का बड़ा एक्शन। इन दिनों Bihar में शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak के द्वारा कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब kk Pathak के द्वारा स्कूलों से गायब रहने वाले 24 शिक्षकों को बर्खास्त कर दिया गया है, तो वहीं तिरालीस शिक्षकों को निलंबित कर दिया गया है। बता दें कि सभी शिक्षक दो साल से लेकर छह साल तक स्कूलों से गायब चल रहे थे। वहीं इन सबके अलावा विभाग की ओर से इक्यावन और शिक्षकों की बर्खास्तगी की अनुशंसा की गई है और साथ ही एक सौ इकतीस शिक्षकों के निलंबन की भी अनुशंसा की गई है। इसके अलावा विभाग की ओर से एक हजार शिक्षकों के वेतन कटौती की भी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि विभाग की ओर से यह सभी कार्रवाई अधिकारियों के निरीक्षण में खुलासे के बाद की गई है। बता दें कि गोपालगंज में वैसे पचास हजार छात्र छात्राओं के नाम भी काट दिए गए हैं, जो पिछले पंद्रह दिनों से लगातार अपने विद्यालय में अनुपस्थित थे। Nitish Kumar ने दरभंगा AIIMS निर्माण के बारे में दी जानकारी। आज बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar के द्वारा दरभंगा में एम्स के निर्माण को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया है कि एम्स का निर्माण होने से शहर का बहुत विस्तार हो जाएगा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार को पत्र आया है, उसके अनुरूप स्थल का विकसित किया जाएगा, स्थल को ऊंचा किया जाएगा, फोर लेन का निर्माण हो रहा है। उन्होंने कहा कि इतना अच्छा हो जाएगा कि सब लोग देखते रह जाएंगे। हम लोग तेजी से काम करके केंद्र को भेज देंगे। अब केंद्र सरकार भी सहमत हो गई है, उनके शुरू करने से पहले हम लोग विस्तार कर देंगे। यहाँ नेपाल समेत हर जगह से लोग इलाज करवाने आएंगे। पहले एक एम्स अटल जी के कार्यकाल में पटना में बन गया था, हम चाहते थे कि दूसरा एम्स यहीं बने। पहले तो हम DMCH को ही एम्स बना देना चाहते थे, केंद्र सरकार भी सहमत हो गई थी, बाद में स्थल बदल दिया गया। शिक्षा विभाग का कॉलेज शिक्षकों के लिए बड़ा आदेश। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी विश्वविद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को एक बड़ा आदेश देते हुए कहा गया है कि शिक्षकों को हर एक दिन कम से कम पांच कक्षाएं लेना अनिवार्य होगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो उनका उस दिन का वेतन बंद हो जाएगा। वहीं अगर कॉलेज में छात्र छात्रा नहीं है तो शिक्षकों को समीप के कॉलेज में जाकर कक्षाएं लेनी होंगी। मालूम हो कि इस संबंध में विभाग की ओर से राज्य के सभी विश्वविद्यालयों के कुलपति को जानकारी दे दी गई है। इसके साथ ही विभाग की ओर से सभी कुलपतियों के साथ साथ प्राचार्यों एवं शिक्षकों को आगाह किया गया है कि सिलेबस समय सीमा के अंदर पूरा किया जाए। हर हाल में छात्र छात्राओं के भविष्य के हित में सिलेबस को पूरा करने के हिसाब से कक्षाएं संचालित होनी चाहिए और इससे संबंधित साप्ताहिक रिपोर्ट शिक्षा विभाग को उपलब्ध कराई जाए। बिहार में पैंसठ प्रतिशत आरक्षण को पटना हाई कोर्ट में चुनौती। बिहार सरकार द्वारा प्रदेश में पिछड़ा, अति पिछड़ा व अनुसूचित जाति व जनजातियों के लिए आरक्षण को 50 प्रतिशत से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत किए जाने के खिलाफ पटना हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई है। बता दें कि जनहित याचिका गौरव कुमार और नमन श्रेष्ठ के द्वारा दायर की गई है। मालूम हो कि जनहित याचिका में बिहार आरक्षण अधिनियम 2023 और बिहार आरक्षण अधिनियम 2023 के संशोधन पर रोक लगाने की मांग की गई है और साथ ही इस जनहित याचिका में यह भी कहा गया है कि संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व देने के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई थी, न कि जनसंख्या में अनुपात में आरक्षण देने का प्रावधान है। बता दें कि याचिकाकर्ता का कहना है कि 2023 का संशोधित अधिनियम जो राज्य सरकार ने पारित किया है वह भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारियों का उल्लंघन करता है। Nitish Kumar ने दिया DMCH को करोड़ों की सौगात। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा आज यानी कि 27 नवंबर को दरभंगा में दो हजार सात सौ बयालीस दशमलव शून्य चार करोड़ रुपए की लागत से पुनर्विकसित करने की योजना अंतर्गत प्रतिवर्ष 250 नामांकन के शैक्षणिक भवन एवं 2100 सैया के अस्पताल तथा राजकीय महारानी रामेश्वरी भारतीय चिकित्सा विज्ञान संस्थान मोहनपुर दरभंगा के निर्माण का शिलान्यास एवं एक सौ चौरानवे दशमलव शून्य आठ करोड़ रुपए की लागत से 400 सैया के सर्जिकल ब्लॉक सहित विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास किया गया, जबकि 400 बेड के सर्जिकल ब्लॉक सहित विभिन्न परियोजनाओं का भी मुख्यमंत्री के द्वारा उद्घाटन किया गया। कर्पूरी चौक से पूरब DMCH के नए भवन निर्माण का शिलान्यास भी किया गया। बता दें कि इस कार्यक्रम की अध्यक्षता उप मुख्यमंत्री सह स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा की गई थी। इस दौरान मंत्री अशोक चौधरी, संजय झा समेत कई गणमान्य लोग उपस्थित थे। बिहार के हाई एक्यूआई पर एनजीटी ने केस दर्ज कर पूछा सवाल। बिहार में बढ़ते वायु प्रदूषण को लेकर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी के द्वारा स्वतः संज्ञान लेते हुए वाद दायर कर कुछ सवाल पूछे गए हैं। बता दें कि इसके तहत बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद के सदस्य सचिव एस चंद्रशेखर के द्वारा प्रदेश के सभी जिलों के जिला पर्यावरण समिति के अध्यक्ष सह डीएम नगर आयुक्त के अलावा नगर परिषद और नगर पंचायतों के कार्यपालक पदाधिकारी को वायु प्रदूषण रोकने और नियंत्रित करने के प्रयासों से संबंधित दैनिक प्रतिवेदन देने को कहा गया है। साथ ही जिलों से हॉटस्पॉट के नाम बताने को भी कहे गए हैं। बता दें कि एनजीटी की ओर से निर्देश दिया गया है कि वायु प्रदूषण के कारकों को इंगित किया जाए और उस पर तत्काल कदम उठाकर उस कारण को नियंत्रित किया जाए। मालूम हो कि बोर्ड के द्वारा सभी जिलों को प्रमुख नौ बिंदुओं पर रिपोर्ट देने को कहा है, जिनमें सड़क धूलकण निर्माण कार्य, वाहन प्रदूषण प्रबंधन, भवन निर्माण, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, सड़क निर्माण कार्य, यातायात व्यवस्था का ब्यौरा शामिल है। अक्षरा सिंह की राजनीति में एंट्री को लेकर पिता ने किया बड़ा खुलासा। भोजपुरी की मशहूर अभिनेत्री अक्षरा सिंह प्रशांत किशोर की जन सुराज पार्टी में आज आधिकारिक रूप से जुड़ गई हैं। वहीं अब उनके चुनाव लड़ने को लेकर अक्षरा सिंह के पिता विपिन सिंह उर्फ इंद्रजीत सिंह के द्वारा एबीपी से बातचीत करते हुए एक बड़ा खुलासा किया गया है। उन्होंने कहा कि आज उनकी बेटी जन सुराज अभियान से जुड़ने जा रही है। यह पार्टी नहीं है, एक अभियान है जो देश और बिहार के लिए कुछ करने का जज्बा प्रदान करती है। मेरी बेटी ने इच्छा जाहिर की तो हमने भी हाँ कह दिया। उन्होंने कहा कि अब हमारी बेटी प्रशांत किशोर के अभियान से जुड़ी है तो हम लोग पूरे परिवार उनके साथ है। अगर प्रशांत किशोर की सहमति होगी और इच्छा जाहिर करेंगे तो अक्षरा सिंह चुनाव भी लड़ सकती हैं। यह भविष्य की बात है। ट्रेनिंग सेंटर में नए टीचर से मिलकर चौंक गए kk Pathak. शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak भोजपुर जिला के एक ट्रेनिंग सेंटर पहुंचे, जहां वह नवनियुक्त शिक्षकों को देखकर चौंक गए। दरअसल वहां मौजूद सभी नवनियुक्त शिक्षक बिहार के न होकर उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों से थे। इस दौरान kk Pathak के द्वारा सभी शिक्षकों का गर्मजोशी के साथ स्वागत किया गया और साथ ही उन्हें उनकी जिम्मेदारी से भी अवगत करवाया गया। वहीं जब उन्होंने शिक्षकों से पूछा कि उन्हें बिहार में कैसा लग रहा, तो सभी शिक्षकों के द्वारा कहा गया कि अच्छा महसूस हो रहा है। जो भी बिहार को लेकर भ्रांतियां थी वह भी दूर हो गई। kk Pathak के द्वारा इस दौरान कहा गया कि जैसे ही आप सभी की ट्रेनिंग खत्म होगी, आप लोगों की ज्वाइनिंग हो जाएगी और फिर दिसंबर की सैलरी भी आप लोगों को मिल जाएगी।
तेजस्वी यादव ने सीएम योगी पर कसा तंज। बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा मंच को संबोधित करते हुए रोजगार के मुद्दे पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को घेरते हुए तंज कसा गया है। उन्होंने कहा कि यूपी के लोग यहां आकर कहते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो बाबा है वो खाली घंटी बजवा देंगे, लेकिन नौकरी लेने के लिए बिहार ही आना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि घंटी बजाने से पेट भरने वाला नहीं है। आप सब लोग इनके अफवाहों में मत पड़िए। मंदिर और मस्जिद से पेट नहीं भरता, पूजा पाठ दिखावटी नहीं होना चाहिए, भगवान दिल और मन में होने चाहिए। केवल टीका लगाने और भगवा पहनने से कुछ नहीं होता। मालूम हो कि इससे पहले भी तेजस्वी यादव के द्वारा सीएम योगी को रोजगार के मुद्दे पर घेरा जा चुका है। लालू के करीबी का नीतीश पर गहरा तंज। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के काफी करीबी और पार्टी के एमएलसी सुनील कुमार सिंह के द्वारा लगातार सोशल मीडिया के जरिए बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर तंज कसा जाता है। इसी कड़ी में अब उन्होंने एक बार फिर से सीएम नीतीश पर तंज कसा है। दरअसल उन्होंने एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें वो लोजपा रामविलास सुप्रीमो चिराग पासवान के साथ हंसते मुस्कुराते दिख रहे हैं। वहीं इस तस्वीर को पोस्ट करते हुए उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि आज का यह फोटो जो आदरणीय चिराग पासवान जी के साथ का है, यह एक शादी समारोह का है, जिसे पूरे होशो आवाज में हनुमान चालीसा पढ़ते हुए बहुत ही डरते सहमते पोस्ट करना पड़ रहा है। कारण स्पष्ट है कि कुछ महीने पूर्व मैंने एक केंद्रीय मंत्री जी के साथ सरकारी कार्यक्रम का फोटो पोस्ट किया था, जिसे देखते के साथ ही साहब जी का ब्रह्मांड जो पहले से ही गड़बड़ चल रहा था और भी चना जोड़ गर्म हो गया था, क्योंकि विपक्षी नेताओं के साथ पेग बढ़ाना साहब जी का जन्मसिद्ध अधिकार के साथ कॉपीराइट भी है। अगर दूसरा कोई भी व्यक्ति ऐसी हिमाकत किया तो वो बीजेपी का एजेंट माना जाएगा। आप जरा जान लीजिए, भूलिए मत। भारत के तीन बल्लेबाजों ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में कर दिखाया कमाल। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए टी ट्वेंटी सीरीज के पांच मैचों की सीरीज के दूसरे मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत हासिल करते हुए सीरीज में दो शून्य की बढ़त बना ली है। वहीं इस मैच में भारत के टॉप ऑर्डर के तीन बल्लेबाजों के द्वारा अपना धमाकेदार प्रदर्शन दिखाते हुए टी ट्वेंटी क्रिकेट के सत्रह सालों में पहली बार ऐसा कमाल करके दिखाया गया है। दरअसल ओपनर यशस्वी जायसवाल और ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा पावर प्ले में इकहत्तर रन की साझेदारी की गई। यशस्वी जायसवाल के द्वारा महज चौबीस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा किया गया। उन्होंने कुल तिरपन रन बनाए। वहीं यशस्वी के आउट होने के बाद मैदान पर ईशान किशन आए, जिन्होंने बावन रन की पारी खेली। वहीं ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा अंठावन रन की पारी खेली गई। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच नौ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, बीपीएससी उनहत्तरवीं मुख्य परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए सात दिसंबर, ऑप्शन बी छह दिसंबर, ऑप्शन सी चौदह दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 6 दिसंबर। अगला सवाल, विश्वविद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों को हर एक दिन कम से कम कितनी कक्षाएं लेना अनिवार्य है? ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी छह, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पाँच। अगला सवाल, आज पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव सात दो, ऑप्शन बी एक सौ सात दशमलव नौ चार, ऑप्शन सी छियानवे दशमलव दो पाँच, ऑप्शन डी पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए। अगला सवाल, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा एक्यूआई को लेकर जिलों से कितने बिंदुओं पर रिपोर्ट मांगा गया है? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी नौ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी नौ। अगला सवाल, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मुकाबले में ऋतुराज गायकवाड़ के द्वारा कितने रन की पारी खेली गई? ऑप्शन ए एक सौ आठ, ऑप्शन बी इकहत्तर, ऑप्शन सी अंठावन, ऑप्शन डी नब्बे। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अंठावन। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, गोनर शर्मा, सदुल्लाह पलवी, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, नंद कुमार सिंह, नन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, कुमार कौशल सिंह, जितेंद्र ठाकुर, संतोष मिस्त्री, बाबूलाल मरांडी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने आज Kartik Purnima के अवसर पर Ganga स्नान किया या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।